दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें जिससे आने वाली वीडियो की इंफोर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी वो भी मुफ्त में दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे यूटूब चैनल में शराब के बारे में इसे पीने वाले और नपीने वाले अमोमन इतना जानते हैं कि इससे नशा होता है इसका अधिक सेवन शेरीर के लिए हानिकारक होता है लेकिन क्या आपने कभी यह जानने की कोशिश की है की बला शेराब शेरीर में जाकर क्या करती है चलिए आज जान लेते हैं कि शेराब पीने के बाद 24 गंटों तक होने वाले इसके असर के बारे में पहले के 5 मिनिट शराब का पहला गुट लेने के कुछ मिनटों के भीतर ही एलकोहल पेट में जाता है और फिर खुन में मिलता है ऐसे में यह है एलकोहल दिमाग सहीद शरीर के सबी हिस्तों में पहुँच जाती है 10-15 मिनिट बाद शरीर एलकोहल को जहर की तरह लेता है और जल्द से जल्द इससे मुक्ति पाना चाता है ऐसे में वो इसे विकटित करता है और जल्द से जल्द शरीर से बाहर निकालने की योजना बनाता है ऐसा में शेरीर अलकोहल डिहड्रोजनेज नामक एंजाइम बनाता है जो कि शेराब को ऐसे टेल्डी हाइड सही अन्य रसायनों में बदलता है इसके बाद इसे एसे एसिटिक एसिड और फिर फेटी एसिड और पानी में बदलता है जब आप इसे अपने लीवर की शमतास से ज्यादा पीते हैं तो आप आउट हो जाते हैं 20 मिनिट बाद शराब पिने की 20 मिनिट बाद आपको एहसास होने लगता है कि शराब आपके उपर अपना काम करने लगी है फिर शुरू होता है दिमाग पर शराब का असर और आपको अच्छी या अन्य बावनाई होने लगत है नशा भी इसी समय काफी हो जाता है 60 मिनिट बाद इस समय आपको टोईलेट जाने की ज़रुरत महसूस होती है क्यूंकि एलकोहल मुत्रवर्दक पे होता है और सीड़े गुर्दे तक जाता है और पानी पीना बंद कर देने पर आपको नींद आने लगती है 12-24 गंटों तक नींद से उठने के बाद आपको डिहाइड्रेशन के कारण हैंग ओवर के काई सारे लक्षन जैसे सिरदर्द, चक्कर, गबराहट इत्यादी होने लगते हैं और इस समय भी शेरीर रक्त में मौझूद एलकोहल से लड़ने की कोशित करता है और दिरे दिरे नशा उतर जात है तो दोस्तों यह था शराब पीने के 24 गंटों तक आपके बोड़ी में क्या होता है जानकरी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें दन्यवाद